जहिंद आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि 2024 में सामाजी विग्यान का पेपर कैसा आएगा देखें यह हमारे पास यहाँ पर 2023 का सामाजी विग्यान का पेपर है सेम इसी पैटरन पर और ऐसा ही आपका जो पेपर होगा पूछा जाएगा क्योंकि देखें जो आपका पैटरन है यह अब कम सेम तीन या चार साल तक चेंज नहीं होगा तो वीडियो को पूरा देखना इससे देखें आपको एक फायदा हो जाएगा आपको यह पता चल जाएगा कि कौन से प्रस्ण कितने नंबर के पूछे जाएंगे और किस प्रकार से पूछे जते यह सारी चीजे जो पता कर लिए तो बड़ी आसानी ओती पेपर देने में तो वीडियो को पूरा देखना सारी चीजे बताऊँगा और जो यहाँ पर मैप होता यह भी बताऊँगा तो वीडियो को पूरा देखना बाकी इस वीडियो को ज़दा ज़दा टेना, बहुँष ज़दा लोग क्या करते हैं कि 2020 इस तरह से छिपा लेते हैं कहते हैं कि यह 2024 का पैपर है लेकिन मैं आप लोगों बता रहा हूँ यह 2023 का लेकिन इसी pattern पर पूछा जाएगा और जो 20 questions होंगे यह बहुत ज़्यादा important होंगे और comment में बताना कि 20 में से आपको कितने मालूम है तो देखें यहाँ पर क्रमांग लिखा होगा डालना होगा उसके बाद में नाम होगा यहाँ पर जो भी हो ऐसे डाल दाना उसके बाद में यहाँ पर यह आपका set number होता है यह set number होता है और यह यहाँ पर क्रमांग संख्या होती 932 होती उसके बाद में 2024 लिखा होगा सामाजी विज्ञान होगा अब यहाँ पर सामानी निर्दे से यह आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है देखे इसमें क्या होता है आपको इसमें दो खंड होगे खंड का होगा और खंड यहाँ पर आ होगा और बा होगा जो आओगा इसमें 20 अंकी के बहविकलपी question पुछे जाएंगे जो बाँ होगा इसमें क्या होगा इसमें वोनादवों प्रस्ण होगे जो आपको कांपी में लिखना होगा और जो 20 अंकी के बहविकलपी question होते हैं आपको ये OMR seat में भरना होता है अब यहाँ से शुरू होते हैं वीडियो को पूरा देखना ये जो questions हैं ये 20 questions बहुत ज़्यादा important हैं इनको तयार ही तयार करके जाना क्योंकि ये previous year paper है तो इन में से बहुत ज़्यादा chance हैं आपके board exam में भी आने की questions तो पहला यहाँ पर की फ्रांस की करांत ही कव हुई थी अगला यहाँ पर जो यहाँ पर मेचनी का संबंध था किस से था इंगलेंड के राटवाद से कि यहाँ पर फ्रांस के राष्टवाद से तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो यहाँ पर UCP मेचनी था यह इटली के एकी करण से संबंध था राइट आंसर एवाला हो जाएगा और कमेंट में बताना की 20 में से आपको कितने मालूम थे अगला है पर बहुँ ज़्यादा इंप्वाटन्ट है कि हिंद सुराज पुस्तक के लेखा कौन है जवाला नहरू की बी महात्मा गांधी की विनोवा भावे की बाल गंगा धर त तो दिखें जो हिंद सुराज पुस्तक के लेखा कौन है तो यहाँ पर यह महात्मा गांधी जी है बहुँ सिंपल सा बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा अगला है चोथा निमलखित में से किसने यहाँ पर बार दोली सत्यागरा का नेतरत किया था कि महात्मा गांध दिवाला हो जाएगा और यह कोश्चन जरूरी तयार कर लिए एकजाम से पहला बहुत ज्यादा इंपॉर्टन हैं सारे कोश्चन वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टन हैं क्योंकि यह प्रिवियस यह पेपर के हैं और अभी बताऊंगा जो यहाँ पर मैफ होता है और किस प्र जो इसका कथन किसका था किसका था मेटर निक्खा था कि नेपोलियन का कि लूई फिलिप का कि यहाँ पर चरचिल का था तो देखें जब फ्रांस चिंकता है तो बाकी यूरोप को सरदी जुकाम हो जाता है किसका खतन था है तो यह मेटर निक्खा है तो राइट अंसर एव हब हो गए हैं यह भी आपको ध्यान रखना पूच्छा जा सकता है आपके बोडिक जम में अगला यहां पर 20 का सबसे बड़ा लोगतांतरिक देश है भारत होगा कि यहां पर सेंगतुराष्ट अमेरिका होगा कि ग्रेट व्रिटेन होगा कि रोस होगा तो दिखे 20 का सबसे ब यहां पर यह 22 जो भारती समिधान की आठवी अनुसूची में कितनी भासा हैं तो यहां पर यह 22 भासा हैं बीवाला इसका राइट आंसर हो जाएगा यह बहुत ज्यादा इंपर्टन सारे कोर्शन्स हैं तैयार कर लो एकजाम से पहले अगला है लोगतंतर में सक्ति का सुर इमलिकित में से किस देश का विभाजन धर्म जाथ के आधार पर हुआ था वेल्जियम की भारत की यहां पर यूगो लास्विया की यहां पर नेदरलेंड तो इसका राइट आंसर का उनसा होगा यहां पर यूगो इसलाविया हो जाएगा राइट आंसर सीवाला हो जाएग अगला है पर प्रतिव्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है ये भी बहुत ज्यादा important है वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टन सभी कोच्छन हैं आउसत आय के नाम से जाना जाता है इसको किस नाम से जाना जाता है तो ये आउसत आय के नाम से जाना जाता है तो ये आउसत आय को और किस नाम से जाना जाता है तो आउसत आय के नाम से जाना जाता है अगला है यहां पर क दोतियक छेत्रक को अन्य किस नाम से जाना जाता है प्रात्मी छेत्रक की खनन छेत्रक की और देगी छेत्रक की करच छेत्रक देखे इसमें क्या होता है जो यहां पर दोतियक छेत्रक होता है यह और दोतियक छेत्रक के अंतरगत आता है द्यान लगना है किसके छेत्रक के अंत तो तेरे carry temperature कून सा हो जाएगा ये 33 EU च photographers के यंतरगत रखा गया है तो ये 33 EU चनक दूर संचार यह सारी चीज़े इसमें होती हैं अगला है पर चवद्वा जो है यह बहुत ज्यादा इंपर्टेंट है भारत का अधिकान विदेशी वेपार होता है किसे होता है सड़क मार्ग की समुद्री मार्ग से की रेल मार्ग की वायू मार्ग देखें इसमें दो आपसं ठीक है बाकि राइट अंसर दी वाला हो जाएगा अगला है राष्टी उपभोगता यहां पर अधिकार दिवस का मनाया जाता है तो पांच अपरेल की 22 फरोरी की 25 नमबर की यहां पर 24 नमबर तो देखें इसका राइट अंसर कौन सा हो जाएगा यह 24 दिसंबर को मनाया जा यह आपको ध्यान रखना है ठीक है अगला इनमे से किस राज संग छेत्र में काली मर्दा पाई जाती है तो देखें यह महाराष्ट में पाई जाती महाराष्ट हो यहां फिर गुजरात हो यहां सभी में और मद्य परदेश में यह सभी में क्या पाई जाती काली मर्दा पा साथ से देखे जो यहां पर एजंडा 21 का संबंद किसे तो देखे यह यहां पर पर्यावण पर दूसर्ण से संबंदित है तो यहां पर पर दूसर्ण ओजेन जो यहां पर छण होता है तो राइट अंसर यह वाला हो जाएगा क्योंकि यह पर्यावण पर दूसर्ण से किया गया था तो यहां पर 2014 में किया गया था और जो इसका मतलब दिवस कब है तो यह दिखे यहां पर जो 20 फरवरी को यह भी आपको ध्यान अगना है बहुत ज्यादे अगला है निमलिकित में से कौन सी फसल मुख्य रूप से जायद फसल का उदाण है देखे दान होगा कि यह हों की चना देखे चना हो सकता है जो आपसर में और ना हो जैसे तरबूज कपास खरबूजा ककड़ी ये सभी खीरा ये सभी क्या है जायद की फसल में आते है फसल में आती है अगला है यहाँ पर आगना चटानों में पाया जाने वाला खनीज का उन सा है तो यह ग्रेफाइट होता है ध्यानक ना जस्ता भी पाया जाता ग्रेफाइट भी पाया जाता राइट अंसर डीवाला हो जाएगा तो यह 20 कोश्टन थे बहुत ज्यादा लिखना होगा और यहां पर जो i21 प्रसड होगा यह चार्ट नांबर का पूच्छा जाएगा और यहां पर दो अथवाय करके आएगे इनिम्हें से आपको एक करना होता है जो यह सारे qोशन बहुत जादा इंप्वोर्टन्ट है तो इनको भी आप लो तयार कर लिना कमेंट करोगे तो मैं आप लोगों को दूसरा वीडियो प्रवाइड कर दूँगा तेजवा उसी प्रकार से पूच्छा जाएगा ये भी चार नंबर का होगा और ये आपको 80 वर्ड में लिखना 80 सब्सीमा अब देखे 80 सब्सीमा कितनी होती तो आपको कम स 10, 12, 13, 14 लाइन में आपको लिखना है तभी 80 वर्ड होंगे तो ये ध्यान अकना है ठीक है और उसके बाद में ये चार चार नंबर के पूच्छे जाएंगे अब आता है यहाँ पर 25 वे कॉच्छन से और ये आपको 150 वर्ड में लिखना है लगभग में आपको 12 उसमें थी तो कम से हम आपको 21, 22 लाइन आपको लिखना मतलब लगभग में एक पेज और दुसरे पेज की 2, 3, 4 लाइन आपको लिखना है और ये 150 वर्ड में पूच्छा जाएगा और ये 6 नंबर के पूच्छन पूच्छे जाएते हैं इनमें भी अतवा करके दो आते इनमें से एक क करना होगा छे नंबर का पूच्छा जाएगा इटली के एकिकरन कैसे हुआ फिर जर्मनी का एकिकरन कैसे हुआ दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्डंट है इनमें से एक करना होगा उसके बाद में 27 भी 6 नंबर का पूच्छा जाएगा और 28 भी 6 नंबर का पूच्छा ज दरसाना है पांच नंबर का यह पूछा जाता है पांच नंबर का यह मैंने इस पर वीडियो आलरेडी बना दिया है कि कैसे मान चीतर भरा जाता है तो वीडियो जरूरी देख लेना लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो इसी प्रकार से आपका जो पेपर होगा सब्सक्राइब भी कर लें जो आपको नहीं पता कि मैप कैसे भरा जाता तो यहां पर वीडियो आ रहा होगा क्लिक करके देख सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में